Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ चटपटे आम के खट्टे मीठे अचार की रेसिपी, जिसे बनाना काफ़ी आसान है। इसे कोई भी बना सकता है और ये इंस्टेंट बनता है। और इसके लिए जो मसाले हैं उसे भी हम घर में ही पीसेंगे, बाहर से कोई भी मसाला हम यूज़ नहीं करने वाले, ना पैकेट का ना बाहर का। तो इसके लिए हम मसालों में लेंगे तीन छोटी चम्मच राई, दो छोटी चम्मच जीरा, तीन छोटी चम्मच सौंफ, एक छोटी चम्मच मेथी दाना, दो छोटी चम्मच कलौंजी और तीन छोटी चम्मच पीली सरसों। ये मसाले हमें निकाल लेना है और इसे हमें हल्का हल्का भून लेना है। और जब तक मसाले भूनेंगे तब तक हम इसमें लगने वाला जो ऑयल है उसे भी गर्म करने के लिए रख देंगे। आप जो भी ऑयल खाना पसंद करते हो, जैसे सरसों का, तिल का, फल्ली का, जो भी ओलिव ऑयल, तो आप उसे गर्म करने के लिए रख दीजिए। मैंने फल्ली का ऑयल यूज़ किया है, उसे गर्म करने के लिए रख दिया। साथ ही में हम मसाले मसालों को एक एक करके भूनेंगे। आप चाहो तो एक साथ भी भून सकते हो, बट मैं एक एक करके भूनती हूँ। सभी मसालों को अच्छे से भूनने के बाद आप इसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए। याद रखिए कि मसालों को जलाना नहीं, सिर्फ हल्का हल्का भूनना है। और इसमें जो कलौंजी है उसे सिर्फ भून के रखना है, उसे हमें मसालों के साथ पीसना नहीं है। बाकी सभी मसाले को एक साथ पीस लेना है। ठंडा होने के बाद आप देख सकते हो तो आप इसे मिक्सी में पीसिए या आप सिलबट्टे में हाथ से पीसिए, पर इसे हल्का दरदरा ही पीसना है, आपको इसे फाइन नहीं पीसना है। मसाले हमारे रेडी है। साथ ही में हमें 20 से 25 लहसुन की कलियां ले लेनी है और उसे हाथ से ही दरदरा कूट लेना है। और इस लहसुन की कलियों को एक कटोरे में निकाल के जो हमने ऑयल गरम किया था तो उसमें से थोड़ा सा ऑयल लेके उसे मिक्स करके रख देना है, ताकि जो लहसुन का कच्चापन है हल्का सा वो चला जाए। फिर एक भगोने में हमने जो अचार की केरियाँ रखी थी, मतलब पीसेस रखे थे, उसे ले लेना है और जो मसाला हमने रेडी करके रखा था वो पूरा इसमें डाल देना है। साथ ही में इसमें दो चम्मच हल्दी पाउडर डाल देना है। आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से इसमें मसाले डाल सकते हैं। फिर मैंने एक कटोरी इसमें मिर्ची पाउडर डाल दिया, यानी ये करीब सात से आठ चम्मच मिर्ची पाउडर है। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हो तो आप इसमें और मिर्ची पाउडर ऐड कर सकते हो। और एक कटोरी मैंने इसमें नमक डाल दिया है और जो कलौंजी हमने भून के रखी थी वो भी इसमें डाल देना है। साथ ही में जो लहसुन का हमने पेस्ट तैयार करके रखा था वो भी इसमें डाल देना है। और इसमें मैंने ऊपर से दो चम्मच हींग डाला है। अगर आप हींग ज़्यादा खाना पसंद करते हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हो, या फिर आप इसे तेल गर्म होने के बाद हल्के गुनगुने तेल में भी आप इसे हींग को ऐड कर सकते हो। फिर सभी मसाले को अच्छे से आ, केरी के पीसेस में आ, मिक्स करने के बाद जो हमारा ऑयल है उसे डाल देना है। ऑयल को गरम गरम ना डालें, ऑयल को अच्छे से ठंडा होने के बाद हल्का गुनगुना रहे तब आप इसे आम में मिलाइए और फिर मिक्स करके रात भर के लिए या एक दिन के लिए ऐसे ही भगोने में छोड़ दे, ताकि इसका जो पानी है वो अच्छे से छूट जाए और ऑयल है वो हर पीसेस को लग जाए। एक दिन के बाद आप देख सकते हो मेरा achar बन के रेडी है। अगर आपके आम जो है वो ज़्यादा खट्टे हैं तो आप इसमें थोड़ा सा गुड़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरी कैरी जो है वो थोड़ी ज़्यादा खट्टी थी तो मैंने इसमें सौ ग्राम के करीब गुड़ डाल दिया था और आप देख सकते हो इसका पानी भी छूट गया है, नमक का भी पानी और achar काफ़ी अच्छा और टेस्टी बन के रेडी है। इसे धूप वगैरह दिखाने की ज़रूरत नहीं है, बस achar बनने के बाद इसे आप सूखे और एयर टाइट कंटेनर में या किसी कांच के भरनी में भर के रख दीजिए और आप इसे हफ़्ते में एक बार ऊपर से नीचे करते रहिएगा यानी हिलाते रहिएगा तो आपका जो।